सिक्केंबार में 22 सेनिक अभी लापता जवानों के परिगार के लिए सेना ने जवारी किये तीन हेल्प लाइन नमबर जब मुकश्मेर के कुलगाम में आतंकी और सुरुक्षा बलों के बीच मुट फेड़ दो आतंकी धे सुनाव के पहले शिवराज का बड़ा दोफ़ा सरकारी नौकरी में महिलाओं को 35 फीस दी आरक्षा पोतिन ने फिरकी पियम मोदी की तारीफ कहा भारत में विकास की रफ़तार शांदार हर्याड़ा पटाका फेक्टरी में बलास्ट से तहल उठा इलाका दो बच्चों की मौत ममतब अनर्जी के मंत्री रथिन घोश की आवास पर एड़ी की छा बेमारी भरती घोटाले में है आरूपी यानवापी मावले में आज कोट में सुनवाई A.S.I. ने सर्वेक्शन के लिए मागा था चार हफ़तों का समय की बात से कई आर्थिक योजनाओं को मिलेगा प्रोच साहन S.B.I. ने जारी की विशेश रिपोर्ट पियमोदी आज फिर राजिस्थान और M.P. को देंगे चुनावी सोगात कई परियोचनाओं का करेंगे लोकारपन और शिलान्यास देवाली तक मोदी सरकार का बड़ा तोफ़ा करमचारियों का बढ़ सकता है D.A. देखती रहिए D.B. भारती समचार नजर हर खबर पर